नमस्कार, मैं हूं Pankaj Mathpal और आज इस video में मैं आपके कुछ प्रश्नों के उत्तर दूंगा। तो शुरू करते हैं ये कार्यक्रम, लेते हैं एक एक करके कुछ सवाल। मैं पहला सवाल ले रहा हूं, ये पूछा है अजीज़ खान ने। अजीज़ जी ने कहा है कि उन्होंने ऑलरेडी Mutual Fund में तीन लाख रुपए इन्वेस्ट कर दिए हैं और अब वो कुछ बड़ा पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं ताकि पच्चीस हज़ार रुपया महीना उन्हें मिल सके। आ, उन्होंने हालांकि कहा है कि लगभग तीस साल के लिए। तो देखिए, दो चीज़ें हैं। यदि आप ये चाहते हैं कि आप Mutual Fund से रेगुलर पैसे विड्रॉ करें और एक समय के बाद आपका जो टोटल investment है वो ज़ीरो हो जाए, आप यानी कि सिस्टमेटिकली अपने Mutual Fund पोर्टफोलियो से पैसे विड्रॉ करते रहें। दूसरा ये हो सकता है कि आप विड्रॉ भी करें और जो आपका कैपिटल है, जो आपने इन्वेस्ट किया है, वो आपका कम ना हो। तो जब आप ये उम्मीद कर रहे हैं कि आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो कम ना हो, तो इसका मतलब आपको जो विड्रॉल करने हैं वो छोटे-छोटे होने चाहिए। हालांकि Mutual funds में जब भी रिटर्न्स की बात होती है तो आपने देखा होगा कि मैं भी इक्विटी फंड्स में जब लॉन्ग टर्म के लिए कैलकुलेशन करता हूं तो ट्वेल्व परसेंट का सी ए जी आर एज्यूम करके चलता हूं। लेकिन ये गारंटी तो नहीं है ना कि हर महीने आपको एक परसेंट का रिटर्न मिलेगा। कभी हो भी सकता है, कभी ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। तो इसके लिए यदि आपने तय कर लिया कि मुझे हर महीने एक परसेंट विड्रॉ करना है और रिटर्न्स नहीं बने, तो इसका मतलब क्या होगा, प्रिंसिपल में से विड्रॉ होगा। तो यदि आप चाहते हैं कि आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो कम ना हो, हालांकि गारंटी तो कुछ भी नहीं है क्योंकि Mutual funds में रिटर्न्स बहुत ज़्यादा भी हो सकते हैं, कभी कम भी हो सकते हैं, लेकिन हमने देखा है कि लॉन्ग टर्म में मार्केट ऊपर जाता है। तो ये है कि अगर आपके पास पेशेंस है, धैर्य है, तो आप बिल्कुल पैसा बना सकते हैं, लेकिन शॉर्ट टर्म में कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन बात कर रहे हैं एस डब्ल्यू पी की, तो मेरी राय ये है कि आप पॉइंट फाइव जीरो परसेंट हर महीना आप विड्रॉ करें। तो यदि पॉइंट फाइव जीरो परसेंट विड्रॉ करना है और आपको चाहिए पच्चीस हज़ार हर महीने, और आप ये भी चाहते हैं कि आपका जो कैपिटल है वो कम ना हो, तो ऐसे में मैं कैलकुलेशन कर रहा हूँ पॉइंट फाइव जीरो परसेंट के हिसाब से, तो मतलब यदि आप पचास लाख रुपए लमसम में इन्वेस्ट कर देंगे अभी, और उसके बाद आप अगले महीने से पच्चीस हज़ार रुपये हर महीना विड्रॉ करना शुरू कर लीजिए। मुझे उम्मीद है कि ये जो अरेंजमेंट है ये इस तरह चलेगा कि आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो शायद लॉन्ग टर्म में ज्यों का त्यों हो, मतलब शुरुआत में हो सकता है कि कम भी हो जाए, लेकिन क्योंकि रिटर्न्स बनेंगे उसके ऊपर, तो लॉन्ग टर्म में आपका जो प्रिंसिपल है वो कम ना हो बल्कि और बढ़ जाए। थोड़ा सा और बेहतर रिटर्न्स की उम्मीद कर रहे हैं तो आप चालीस लाख रुपए इन्वेस्ट कर लीजिए पच्चीस हज़ार के लिए।
तो इतना तो आपको करना होगा, अदरवाइज आपका रिस्क बढ़ जाएगा। क्योंकि यदि आप तय करेंगे कि पच्चीस हज़ार रुपये विड्रॉ करने हैं लेकिन अमाउंट छोटा होगा तो एक समय में वो पूरा का पूरा जो investment अमाउंट है वो नील हो जाएगा। अब बात करते हैं स्कीम की। तो यहाँ पर बैलेंस एडवांटेज फंड जो होते हैं वो मेरे हिसाब से अच्छे हैं, क्योंकि वहाँ पर इक्विटी और डेट दोनों ही तरह के एसेट क्लासेस होते हैं, तो थोड़ी स्टेबिलिटी और थोड़ा रिटर्न दोनों आपका वहाँ पर बैलेंस बना रहेगा। तो बैलेंस एडवांटेज फंड में ICICI Prudential balance advantage fund या Motilal Oswal balance advantage fund, ये फंड्स कंसिडर किए जा सकते हैं। और अजीत जी, आपने ये नहीं बताया कि आपकी एज क्या है। यदि आप यंग हैं तो आप ऐसा कीजिए कि कम अमाउंट अभी इन्वेस्ट कीजिए जो बढ़ के कुछ समय के बाद और बढ़ जाए और तब आप एस डब्ल्यू पी कर सकते हैं। तो आपको ऐसे में शायद अभी छोटी रकम से भी ये पॉसिबल हो सकता है। और अदरवाइज़ जैसा मैंने कहा कि अभी आपको विड्रॉल चाहिए तो फिर आप पचास लाख रुपये या चालीस लाख रुपये तो इन्वेस्ट कर लें और फिर पच्चीस हज़ार रुपये हर महीना उसमें से विड्रॉ करना शुरू करें, एस डब्ल्यू पी आप कर सकते हैं। बढ़ते हैं आगे, लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है राज नेगी ने। और नेगी जी का सवाल ये है कि उन्होंने कुछ स्कीम में investment किया हुआ है जिसमें से कोटक इमर्जिंग इक्विटी फंड जो कि एक मिड कैप फंड है, कोटक स्मॉल कैप फंड, नाम से पता चलता है कि स्मॉल कैप है, और Kotak multi cap fund. Multi cap fund भी आप जानते हैं कि 25% जो इसका investment है मिनिमम वो लार्ज कैप में होगा, मिनिमम 25% मिड कैप में और मिनिमम 25% स्मॉल कैप में। तो यानी कि आपने लार्ज कैप और स्मॉल कैप अलग से भी लिया हुआ है और ऊपर से आपने मल्टी कैप लिया है जिसका एलोकेशन भी मिड कैप और स्मॉल कैप में हो रहा है। दूसरी बात, आपने तीन स्कीम एक ही फंड हाउस की चुनी है और जो मैं हमेशा कहता हूँ कि आप अलग-अलग फंड हाउस की स्कीम चुनेंगे तो उसका फ़ायदा ये होगा कि आपको अलग-अलग investment स्टाइल का एक बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि हर फंड हाउस की अपनी एक फिलॉसफी होती है, investment स्टाइल होता है। तो यदि आप इसमें भी डाइवर्सिफिकेशन रखेंगे तो ये बेहतर होता है। फिर आपके पास निप्पॉन ग्रोथ फंड है जो कि निप्पॉन इंडिया ग्रोथ फंड भी एक मिड कैप फंड है, और Nippon India flexi cap fund basically एक फ्लेक्सी कैप है जो large cap, mid cap, small cap सभी में इन्वेस्ट कर सकता है, लेकिन ये थोड़ा लार्ज कैप पर ओवरवेट है। तो आप बात कर रहे हैं 20 साल की, 20 साल के हिसाब से मैं कहूँगा कि पोर्टफोलियो में कोई कमी नहीं है, क्योंकि लार्ज कैप आपको मिल रहा है फ्लेक्सी कैप के थ्रू और मल्टी कैप के थ्रू, बाकी आपके पास स्मॉल कैप और मिड कैप है। तो पोर्टफोलियो ठीक है। थोड़ा सा जैसे मैंने कहा कि एक ही फंड हाउस की तीन स्कीम की जगह आप अलग-अलग स्कीम्स ले सकते थे, वो आपके लिए बेहतर होता। आप भी चाहें तो आप चेंज कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर स्मॉल कैप में आपने कोटक स्मॉल कैप लिया है, उसकी जगह पर आप दूसरा कोई स्मॉल कैप जैसे कि ICICI prudential small cap या टाटा स्मॉल कैप S B I small cap, आप कोई दूसरा स्मॉल कैप फंड ले सकते हैं, या फिर अगर स्मॉल कैप आपको कोटक का चाहिए तो फिर आप मिड कैप में कोटक इमर्जिंग इक्विटी फंड की जगह पर Motilal Oswal mid cap fund को चुन लें तो वो शायद अच्छा रहेगा। तो इस तरह से थोड़ा सा डाइवर्सिफिकेशन आप करें तो बेहतर होगा। और मिड कैप में आपके पास दो स्कीम हो जाएंगी, कोटक इमर्जिंग भी और कोटक ग्रोथ फंड भी। खैर ठीक है, आपने ऑलरेडी स्टार्ट किया है, लॉन्ग टर्म का आपका नज़रिया है तो ठीक है, आप समय के साथ अपने investment अमाउंट को बढ़ाते रहें, ये बहुत ही ज़रूरी है। क्योंकि यदि आप 20 साल की बात कर रहे हैं तो 20 साल में मुझे उम्मीद है कि आपकी जो इनकम है वो कई गुना बढ़ेगी। उसी रेशियो में आप investment को बढ़ाते रहें, क्योंकि इन्फ्लेशन की वजह से पैसे की कीमत काफ़ी कम हो जाती है। तो यदि आपको इन्फ्लेशन को बीट करना है तो आपको बड़ी पूंजी इकट्ठा करनी होगी और लंबे समय में ये पॉसिबल है यदि आप ईयर आफ्टर ईयर अपने investment को बढ़ाते रहें। और अब लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है, जिसने पूछा है उनका नाम यहाँ पर लिखा है रिशु गेमिंग। तो क्या है आपका असली नाम, वो आप अगर बता देते तो अच्छा होता, बट एनीवे आपने सवाल भेजा है, हम सवाल की बात करते हैं। S B I small cap fund में आप पंद्रह सौ रुपये की एस I P कर रहे हैं। S B I Magnum mid cap fund में वन थाउजेंड, तो एक हो गया स्मॉल कैप और एक मिड कैप। और कोटक इमर्जिंग इक्विटी फंड वो भी एक मिड कैप फंड है, उसमें thousand rupees. Parag Parikh flexi cap fund उसमें two thousand, Nippon India multi cap में one thousand five hundred, I C I C Prudential large and mid cap में one thousand five hundred, I C I C Prudential small cap में one thousand, H D F C balance advantage में वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो आपने कितनी स्कीम ले ली है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ स्कीम में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो इलेवन थाउजेंड के लिए आपने आठ स्कीम ली हुई हैं। तो पहली बात तो यह है कि आपको स्कीम थोड़ी कम करनी चाहिए। आप बात कर रहे हैं बीस साल की, तो आप यदि एक लार्ज कैप, एक मिड कैप, एक स्मॉल कैप और एक इंटरनेशनल फंड अपने पोर्टफोलियो में रखेंगे तो मेरे हिसाब से वो अच्छा रहेगा लॉन्ग टर्म के हिसाब से। तो ऐसे में अगर मैं कहूँ कि जैसे मिड कैप आपके पास दो हैं, S B I Magnum mid cap और कोटक इमर्जिंग इक्विटी, आप कोटक इमर्जिंग इक्विटी को ही रखिए और पूरे मिड कैप के पैसे जो हैं वो आप इसी में इन्वेस्ट कर लीजिए। दूसरी बात स्मॉल कैप की, स्मॉल कैप में आपके पास S B I small cap भी है और I C I C Prudential small cap भी है, इनमें से एक ही रखिए और बेहतर होगा कि आप I C I C Prudential small cap fund यहाँ पर रख लें अपने पोर्टफोलियो में और दूसरे को बंद करें तो शायद ठीक रहेगा, या जैसा आप चाहें दोनों में से एक कीजिए। पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड को आप चलने दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
उसके बाद Nippon India multi cap fund, okay, ये large cap, mid cap, small cap सभी में इन्वेस्ट करेगा, इसको भी रख लीजिए। ICICI Prudential large and mid cap fund भी है, उसको भी कंटिन्यू कर लीजिए। लेकिन H D F C balance advantage fund को आप डिसकंटिन्यू कर सकते हैं, क्योंकि अगेन आपका नज़रिया 20 साल का है, तो यदि आपको डेट की ज़रूरत नहीं है पोर्टफोलियो में, 20 साल के हिसाब से बात कर रहा हूँ, वैसे शॉर्ट टर्म में तो डेट काफ़ी हेल्पफुल होता है, तो उसको भी आप बंद कर सकते हैं। तो इस तरह से फंड्स को आप पहले कम कीजिए, वो मेरे हिसाब से अच्छा रहेगा। दूसरी बात, यदि मैं कैलकुलेट करूँ कि ग्यारह हज़ार के हिसाब से 20 साल में क्या आप 5 करोड़ रुपये इकट्ठा कर पाएंगे, तो नहीं, ये पॉसिबल नहीं दिखाई देता है, लेकिन इसको आप पॉसिबल बना सकते हैं। तो यदि ग्यारह हज़ार रुपये निवेश करते हैं 20 साल के लिए और हम यहाँ पर एक सी ए जी आर एज्यूम करें ट्वेल्व परसेंट का, तो ये होता है एक करोड़ रुपये, थोड़ा सा उससे ज़्यादा, एक करोड़ एक लाख के आसपास। तो मेरे हिसाब से जो आप बात कर रहे हैं पाँच करोड़ की, तो इसका मतलब आपको अपने investment को पाँच गुना बढ़ाना पड़ेगा, ग्यारह हज़ार की जगह पे पचपन हज़ार करना पड़ेगा। और पचपन हज़ार करना शायद कोई इन्वेस्टर यदि ग्यारह हज़ार कर रहा हो, उसको डायरेक्टली कहा जाए कि आप इसके इसे फाइव टाइम्स बढ़ा दीजिए, तो शायद मुमकिन ना हो। लेकिन देखते हैं, अगर आप हर साल इसे टेन परसेंट से बढ़ाते हैं तो भी हो पा रहे हैं दो करोड़ रुपए। तो आपको पाँच करोड़ चाहिए तो investment तो बढ़ाना पड़ेगा। आपको इस वक्त पर अगर आप बीस हज़ार रुपया महीना कर देते हैं और फिर हर साल आ, इसे बढ़ाते हैं आप करीब थर्टीन फोर्टीन परसेंट से, तो ये संभव होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो आप देखिए आप कितना बढ़ा सकते हैं इस वक्त पर, क्योंकि टारगेट बढ़ा लिया है आपने, तो मैं कहूँगा कि आप इस वक्त जितना बढ़ा सकते हैं उतना बढ़ाइए। हर साल टेन परसेंट की स्टेप अप भी कीजिए, टेन परसेंट का स्टेप अप, यानी कि हर साल अपना जो investment अमाउंट है वो टेन परसेंट से बढ़ना चाहिए। और उसके बाद आप जब जब पॉसिबल हो, जब जब आपकी सैलरी ज़्यादा बढ़े या आप जो भी बिजनेस करते हो उसमें ज़्यादा ग्रोथ हो, तब तब आप टॉप अप करते रहें स्कीम्स में और बढ़ाते रहें, तो आप पाँच करोड़ रुपये जुटा पाएंगे। और यदि रिटर्न्स आपको और बेहतर मिलते हैं, ये तो मैंने कैलकुलेशन के लिए कहा कि ट्वेल्व परसेंट रिटर्न्स ज़्यादा भी हो सकते हैं, तो भी ये संभव होगा। तो all the best to you. आप बिल्कुल अपने शुरुआत कर दी है तो समय के साथ investment को बढ़ाइए, अच्छे रिटर्न्स की उम्मीद कीजिए और आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाएंगे, ऐसी मुझे उम्मीद है। बढ़ते हैं आगे, लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है सैंडी जी ने। सैंडी का सवाल यह है कि वो बोल रहे हैं which is the best small cap considering sector diversification below portfolio. मतलब Parag Parikh flexi cap fund small cap नहीं है, ये तो Parag Parikh flexi cap flexi cap fund है, और वैसे भी ये लार्ज कैप बायस है, ज़्यादा investment लार्ज कैप में है, फॉलोड बाय मिड कैप। तो ये फ्लेक्सी कैप है। और कोटक इमर्जिंग इक्विटी फंड जो है ये स्मॉल कैप फंड नहीं है, ये बल्कि एक मिड कैप फंड है। तो ये दोनों फंड्स अच्छे हैं, लेकिन आप बात करें स्मॉल कैप की तो स्मॉल कैप में Nippon India small cap fund जिसके पोर्टफोलियो में 200 स्टॉक्स हैं, तो एक बहुत ही अच्छा डाइवर्सिफाइड फंड है। फंड का असेट अंडर मैनेजमेंट काफ़ी बड़ा है और इस हिसाब से स्टॉक्स भी काफ़ी ज़्यादा हैं। आप उस फंड को कंसिडर कर सकते हैं। और अदरवाइज़ स्मॉल कैप कैटेगरी में आ, बहुत सारे अच्छे फंड हैं, जैसे कि ICICI Prudential small cap fund, Kotak small cap fund, SBI small cap fund, ये फंड्स भी कंसिडर किए जा सकते हैं। लेकिन एक बात मैं और कहूँगा कि आजकल स्मॉल कैप पे सवाल बहुत पूछे जा रहे हैं, क्योंकि पिछले छः महीने में ही स्मॉल कैप इंडेक्स करीब 30 परसेंट से ग्रो हुआ। अब क्या होता है, जब मार्केट में तेज़ी होती है किसी सेक्टर में या किसी मार्केट सेगमेंट में, मतलब ग्रोथ बहुत अच्छी दिखाई देती है, तो अक्सर इन्वेस्टर्स के मन में थोड़ा सा लालच आ जाता है कि यदि इतना अच्छा रिटर्न मिला तो मैंने क्यों मिस कर दिया, और फिर वो एंटर करते हैं। लेकिन आप समझ सकते हैं कि जहाँ पर ऑलरेडी रैली हो गई है, तेज़ी हो गई है, तो वैसी तेज़ी अब नियर फ्यूचर में मिलेगी उसकी उम्मीद कम रहती है। और एक चीज़ मैंने और ऑब्जर्व की है कि जिस वक्त पर मार्केट में तेज़ी होती है उस वक्त इन्वेस्टर्स कहते हैं कि हम अग्रेसिव इन्वेस्टर हैं, हम रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि साइकोलॉजिकली उन्हें रिस्क दिखाई नहीं देता है। लेकिन ये ध्यान रहे कि इक्विटी मार्केट में वॉलेटिलिटी ये एक आ, मतलब मार्केट का बेसिक नेचर है, इनहेरेंट नेचर है। तो अपने पोर्टफोलियो को आप डाइवर्सिफाइड रखें, कभी लार्ज कैप में तेज़ी होगी, कभी मिड कैप में, तो कभी स्मॉल कैप में। ऐसा सोचकर कि किसी एक पर्टिकुलर मार्केट कैप में रिटर्न्स बहुत ही अच्छे रहे हैं तो उसमें ओवरवेट ना हो। लेकिन हाँ, पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन के हिसाब से यदि आप एसआईपी के जरिए स्मॉल कैप में इन्वेस्ट कर रहे हो तो लॉन्ग टर्म के लिए ये सही रहेगा। लेकिन ये सोचकर कि स्मॉल कैप ने पिछले छः महीने में बेहतरीन रिटर्न्स डिलीवर किए हैं और इसके लिए यदि आप स्मॉल कैप में एंटर कर रहे हो तो प्लीज़ थोड़ा सा सतर्क रहें। अब लेते हैं आज का आखिरी सवाल जो पूछा है मिस्टर प्रसून चैटर्जी ने। और चैटर्जी कहा है कि I really appreciate your informative videos, so thank you very much mister Chatterjee कि आपको हमारे वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लगते हैं। आप प्लीज़ वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने साथियों के साथ शेयर भी कीजिए ताकि और लोगों को भी आ, इसका फ़ायदा मिल सके। और आपने कहा है कि आप एक प्राइवेट फर्म में जॉब करते हैं, थर्टी सेवन ईयर्स की आपकी एज है और आपने investment किया हुआ है। कुल मिलाकर आठ schemes हैं आपके पोर्टफोलियो में। यूटीआई निफ्टी फिफ्टी में three thousand, S B I blue chip fund में टू थाउजेंड, यानी कि एक पैसिव फंड है और एक एक्टिव फंड है, दोनों लार्ज कैप फंड्स हैं। उसके बाद में H D F C mid cap fund four thousand, S B I Magna mid cap three thousand, दो मिड कैप फंड्स भी हैं। I C I C Prudential commodity fund, ये ऐसा नहीं है कि फंड डायरेक्टली कमोडिटी में इन्वेस्ट करता है, लेकिन ये ऐसी कंपनीज में इन्वेस्ट करता है जिनका संबंध कमोडिटी से है। तो इसमें आपके दो हज़ार रुपये की एस I P हो रही है, मतलब दो हज़ार जा रहे हैं। ये एक थीमेटिक फंड है। क्वांट स्मॉल कैप फंड में four thousand, H D F C balance advantage fund में थ्री थाउजेंड और पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड में थ्री थाउजेंड की आप एस I P कर रहे हैं। और आप कह रहे हैं कि आप अपनी एस I P को फाइव परसेंट से स्टेप अप भी करेंगे, ये भी आपने तय किया है। लेकिन आपने कहा है कि आपको 40 साल की एज में, यानी कि आप 37 के हैं और 40 में आपको चाहिए 5 लाख, यानी कि अब से तीन साल के बाद। और साथ ही आप कह रहे हैं कि 15 इयर्स में डेढ़ करोड़ रुपए आप इकट्ठा करना चाहते हैं। तो ये आपके investment से पॉसिबल तो है, लेकिन यदि तीन साल में पाँच लाख चाहिए तो मेरे हिसाब से आपकी स्ट्रेटेजी सही नहीं है। वजह यह है कि आप इक्विटी फंड्स में एसआईपी कर रहे हैं, एक आपके पास हाइब्रिड फंड है और तीन साल के बाद आप चाहेंगे कि आप पैसों को विड्रॉ भी करें, तो यहाँ पर जोखिम काफ़ी बढ़ जाता है। आपको तीन साल के लिए जैसे आपने एक बैलेंस एडवांटेज फंड का चुनाव किया हुआ है, इस तरह के फंड्स रखने चाहिए। एक और बैलेंस एडवांटेज फंड आप ऐड कर लें और या फिर एक आप हाइब्रिड फंड ऐड कर लें, अग्रेसिव हाइब्रिड फंड ऐड कर लें। तो इस तरह के फंड्स में आप निवेश करें अगले तीन साल के लिए अलग से डेढ़ लाख के लिए, और बाकी जो आपने small cap, mid cap, large cap ये सब पोर्टफोलियो में रखे हुए हैं वो आपके लॉन्ग टर्म के लिए सुटेबल हैं। दूसरी बात मैं आपको कहूँगा कि जो दो लार्ज कैप फंड है आपके पास, यूटीआई निफ्टी फिफ्टी और एसबीआई ब्लू चिप, उसमें से एसबीआई ब्लू चिप में आप एसआईपी कैंसिल कर दें और आप सिर्फ यूटीआई निफ्टी फिफ्टी जो कि एक लार्ज कैप इंडेक्स फंड है उसी में एसआईपी करें, क्योंकि फंड ज़्यादा हो रहे हैं। इसी तरह से mid cap fund, mid cap fund में दो फंड्स हैं, ठीक है, आप दोनों फंड्स रख लीजिए। और पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड भी है, अच्छा है। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल कमोडिटीज़ फंड, ये भी एक थीमेटिक फंड है, आप रख सकते हैं। बैफ में भी ठीक है, आप कंटिन्यू कीजिए बिकॉज आपको शॉर्ट टर्म में ज़रूरत है, बाद में आप बैफ को बंद कर सकते हैं। तो एटलीस्ट एक फंड तो आप कम कर ही सकते हैं यहाँ पर, मेरे हिसाब से वो अच्छा रहेगा। और साथ ही एक बात और कहूँगा कि हालांकि ऐसा दिखाई देता है कि आप अपना जो टारगेट है उसे अचीव कर सकते हैं, एटलीस्ट लॉन्ग टर्म वाला जो टारगेट है। शॉर्ट टर्म में भी आप जो investment कर रहे हैं उससे ये मुमकिन है कि आप यहाँ पर फाइव लाख रुपीज़ विड्रॉ कर पाएंगे। लेकिन थोड़ा सा स्कीम में अगर बदलाव करें तो अच्छा रहेगा। आपके जो शॉर्ट टर्म गोल हैं उसके लिए आप थोड़ा सा ये आप ऐसा कर सकते हैं कि फ़िलहाल में आप जो मिड कैप फंड है उसमें से एक ही रखें। एक मिड कैप फंड के बजाय आप एक और बैलेंस एडवांटेज फंड ऐड कर लें या H D F C balance advantage fund में अमाउंट को बढ़ा लें, तो थोड़ा सा रिस्क कम हो जाएगा आपके पोर्टफोलियो में, वो अच्छा रहेगा। और साथ ही आ, मैं एक बात और कहना चाहूँगा कि समय के साथ पैसे की वैल्यू क्योंकि कम हो जाती है तो पंद्रह साल के बाद डेढ़ लाख की वैल्यू काफ़ी कम हो जाएगी। उस हिसाब से आप पाँच परसेंट से तो स्टेप अप कर ही रहे हैं अपने investment को, लेकिन समय के साथ जब भी मौका मिले आप जितना अधिक हो सके आप बढ़ाते रहें, अपने फंड्स को टॉप अप करते रहें, तो ये शायद आपके लिए बेहतर रहेगा। तो आज जिन सवालों के मैंने उत्तर दिए, मुझे उम्मीद है कि वो आपको ठीक से समझ में आ गए होंगे। आप इसी तरह से अपने सवाल सुझाव कमेंट बॉक्स में पोस्ट करते रहें और मुझे दीजिए इजाज़त। आज के लिए बस इतना ही। अगले video में फिर आपसे मुलाकात होगी। Thank you. जय हिंद।